हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे छोटे भाई बहनों को ढेर सारा प्यार और मेरे माता पिता को, बड़े भाई बहन को चरण स्पर्श। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत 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 अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आपके अपने चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज है 25 नवंबर, दिन है सोमवार और सुबह का टाइम है। तो यहाँ पर सब्जी छौंक रहे हैं। जो छोटी छोटी आलू लाए थे तो वो अच्छे से धुल लिया था, उसके बाद फिर दो दो हिस्से कर दिए हैं। बिना छीले ही आलू आज बनाएंगे सूखी सी सब्जी। तो बस लहसुन ज़्यादा डाल दिया था क्योंकि सूखी सब्जी में लहसुन ज़्यादा डाला जाता है, वही डाल दिया है। उसके बाद मसाले यही बेसिक वाले, फिर ये कटी हुई आलू डालकर और थोड़ी देर चलाएंगे और फिर अभी नमक नहीं डाला था तो नमक डाल देंगे और फिर थोड़ा सा पानी डालकर बंद कर देंगे। और आज अभी नहाया नहीं है, ऐसे ही बना रहे हैं। सब्जी पराठे बना देंगे और उसके बाद फिर बाकी काम करेंगे क्योंकि आज सबको जल्दी है, बच्चों को भी जल्दी है, रौनक के पापा को भी जल्दी है, उनको भी जाना है आज कानपुर, जो बड़े भैया हैं उनको दवा लिवाने के लिए, तो इसलिए जल्दी से फिर सबके लिए सब्जी पराठे बना देंगे, फिर हम बाद में काम करते रहेंगे। तो यहाँ पर सब्जी छौंक दी है, आटा चाल लिया है, आटे को लगा लिया है और सब्जी हमारी लगभग बनी गई है, लेकिन पकने के बाद थोड़ा उसको सूखी करना पड़ता है ताकि सारा पानी जो है जल जाए और उसके बाद बिल्कुल सूखी हो जाएगी। फिर धनिया डाल देंगे। वैसे इन आलू में सोया मेथी भी अच्छी लगती है, डाल दो, लेकिन इतने समय तो है नहीं, जैसे कि सेम है, सोया मेथी है तो वो नहीं है, तो सिर्फ धनिया हम काट कर डाल देंगे। और एक तरफ चाय रख दिया है बनने के लिए, क्योंकि कल टोस्ट लाए थे तो हमने सोचा शायद बच्चे उसके साथ खा लेंगे चाय के साथ, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे फिर खाना ही खा के जाते हैं, एक पराठा एक पराठा और कभी कभी आधा पराठा, जैसे कि रौनक कनक ईसू सब खा जाते हैं। ईसू तो इतने समय नहीं जा रहा है, उसको काफ़ी दिक्कत है। आज रात में ठीक से सो नहीं पाया है, जब काफ़ी दर्द तेज़ होने लगता है फिर दवा देनी पड़ी थी। आज दिखाने जाना था ईसू को, लेकिन फिर उधर भैया को दवा लेने जाना था तो फिर उनको लेके ये जाएंगे। तो सोच रहे हैं ठीक हो जाए ठीक हो जाए, लेकिन मुझे लगता है कहीं दिखाना ही पड़ेगा। वैसे सूजन काफ़ी कम है, काफ़ी ज़्यादा सूजन थी, लेकिन दर्द आज रात में हुआ है। तो जैसे कि हमारे आसपास बिठाते हैं ना, जैसे कि नस इधर उधर हट जाती है तो वो अच्छे से कर देते हैं, तो उनको दिखाएंगे, अगर नहीं सही होगा फिर डॉक्टर को तुरंत दिखाएंगे, जांच वगैरह होगी। और लेकिन आज तो नहीं हो पाएगा। इसके बाद फिर पराठे हमारे बनने लगे, इधर चाय भी बन गई है, तो ये छान कर अम्मा को दे देंगे और बच्चों को दे देंगे।
और फिर खाना बना के रख दिया है, सारे पराठे बना दिए हैं, सब्जी सब परोस कर रख दिया है, बर्तन सारे जितने हैं वो बाहर निकाल के रख दिया है। यहाँ रसोई से शुरुआत करेंगे, अब हमारा काम शुरू होगा। रौनक के पापा भी गए नहीं हैं, थोड़ी देर में जाएंगे, लेकिन हमारा खाना बन गया है तो अब ये चिंता नहीं है कि नहीं भूखे जाएंगे। सबके लिए बन गया है क्योंकि आज, आज क्या डेली ही काम रहता है, कहीं कुछ कहीं कुछ। तो यहाँ पर सारी रसोई की सफाई कर देंगे, फिर यहाँ नीचे पोछा लगा देंगे और तवा वगैरह सब सारे बर्तन बाहर निकाल के रख दिए हैं। और यहाँ पर जो सब्जियाँ रखी थी उनको सही कर देंगे। और एक कमेंट आया था कि दीदी, उन्होंने कमेंट किया था, फिर हमने रिप्लाई भी दिया था, आप लोगों ने भी उनको काफ़ी दुआएं दी थी। तो उन्होंने कहा था कि दीदी हमारा मतलब हमारे बारे में कहना, बच्चे नहीं है, परेशान हैं। तो अब ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आपकी गोद जल्दी ही भर जाए, आप घबराएं नहीं। देखिए दुनिया में जैसे कि हम जब दूसरों के बारे में बाहर निकल कर देखते हैं ना, तो मुझे लगता है कि काफ़ी ये एक नहीं, बहुत सारे लोग दुखी हैं, कोई किसी चीज़ से दुखी है, कोई किस, किसी चीज़ से दुखी है। बस यही है, उम्मीद पर दुनिया कायम है। उम्मीद रखिए, ईश्वर पर भरोसा रखिए और जब समय सही समय आएगा तो आपकी मनोकामना ज़रूर पूरी होगी। मैं तो सबके लिए दुआएं करती हूँ कि भगवान सबकी मनोकामना पूरी हो, सबकी गोद भर जाए, किसी को ये दुख न देखना पड़े, कोई भी दुख किसी को ना कभी न देखना पड़े। तो यहाँ पर पोंछा लगा देंगे, फिनाइल डालकर लगा देते हैं, सुबह नहीं लगाते हैं पोंछा, फिर इतने ही समय अच्छे से सफाई होती है। तो ज़्यादातर तो नहा के ही बनाते हैं, लेकिन जब मुझे वैसा कुछ काम करना पड़ता है या देर देखा कि देर हो रही है, तब फिर सब्जी पराठे ऐसे ही बना देते हैं। मुझे क्या है, कुछ दिनों से सर्दी जब से ज़्यादा बढ़ गई ना, दिक्कत ये होती है, मुझे ज़्यादा सर्दी होती है तब भी दिक्कत है, ज़्यादा गर्मी होती है तब भी दिक्कत है। तो मुझे सुबह उठो ना तो मितली सी आती है सर्दी की वजह से, ऐसा लगता है उल्टी हो जाएगी, कान में लपेटो, ये खांसी तो आ ही रही है, उसकी सिरप चली रही है। सर्दी तो मतलब सर्दी मेरी दिवाली से नहीं जा रही है और खांसी तो अभी जल्दी में आने लगी है, तो उसकी सिरप चल रही है, तो अब थोड़ा सा कम हुई है। और यहाँ पर फिर हमारा काम शुरू हो गया, रसोई रसोई साफ़ करके बंद कर दी है। फिर यहाँ पर ऊनी कपड़े निकाले थे जो पहनने वाले, मतलब रख दो, धुल के रखे थे, लेकिन उनमें महक सी आती है, तो वही सब निकाल कर थोड़ा थोड़ा धुल के डाल देंगे धूप में। और ये बिस्तर वगैरह ऐसे ही पड़ा था। और ये बड़ी वाली जेठानी हमारी आई थी पानी भरने के लिए, तो बिस्तर सही कर देंगे। सुबह का सारा फैला हुआ पड़ा रहता है, हमको सिर्फ खाना ही दिखता है कि यहाँ खाना जल्दी बन जाए। इतने बड़े घर में अगर सुबह करने लगो तो फिर बहुत टाइम हो जाता है। इस समय थोड़ा सा लेट हम उठ रहे हैं तो सुबह ये सारे काम नहीं हो पाते हैं। और फिर सब जब उठ उठ के चले जाते हैं ना, तभी अच्छे से सफाई हो पाती है। तो रसोई में बना लिया था, देखिए शाम का चौका भी पड़ा हुआ है, सुबह नहीं लगा पाए हैं। तो सोच रहे हैं थोड़ा लेट उठकर देख रहे हैं कि थोड़ा लेट उठकर ये दिक्कत होती है कि नहीं होती है। ये सर्दी की ही वजह से होती है। तो यहाँ पर झाड़ू लगा के राखी भर देंगे, उसके बाद पुताई करेंगे। कपड़े भी आज बहुत धुलने हैं, बीच बीच में मशीन लगाते जा रहे थे क्योंकि कपड़े गंदे नहीं हैं, फिर सिर्फ महक निकालनी है तो थोड़ा सर्फ डालकर धुल देंगे तो महक निकल जाएगी, जिससे कि रख दो ना तो सर्दी की जैसी महक आती है। तो यहाँ पर टूटी हुई छन्नी हमारे पास रखी थी, नई छन्नी लाए हैं अभी स्टील की, तो ये पहले की रखी हुई थी, तो उससे थोड़ी सी राखी हमने छान कर रख लिया है क्योंकि मुझे ज़रूरत है तो वो अलग रख दिया है, बाकी ये अलग भर के रख दिया है। और उसके बाद फिर पुताई शुरू होगी हमारी। और आप लोगों ने कमेंट किया था कि दीदी ईसू के कपड़े छोटे हैं जो बर्थडे में पहना था, तो हाँ सच में शर्ट छोटा है उसका। मतलब ये है कि मुझे लगता है एक तो आप बच्चे को ना ले जाओ साथ में, दूसरे पति को भी ना ले जाओ, मेरा तो यही मानना है। मतलब ये लोग क्या है, दुकानदार ने अगर बच्चे को देख लिया तो पूरा साइज का ही आपको देंगे। अगर आप कहोगे नहीं ये छोटा है तो नहीं छोटा नहीं सही है सही है। और फिर साथ में होती हैं ये लोग, इनके जैसे कि पापा, तो वो कहेंगे हाँ ले लो ठीक है, वो ज़्यादा बड़ा है, वो अच्छा नहीं लग रहा है। वो हमारी आदत है हमेशा बड़े कपड़े लेते हैं, चाहे रौनक कनक के हों चाहे ईसू को, लेकिन जब ये साथ में होता है ना ईसू और उस उनके पापा होते हैं तो बिल्कुल फिटिंग के ही कपड़े लेते हैं। हम क्या सोचते हैं कि चलो ले लिया, अभी कौन सा रोज़ पहनेगा, अभी एक साल रखे रहे दो साल रखे रहे कपड़े तो थोड़ा बड़े ही लेते हैं। लेकिन दुकानदार भी कहेंगे नहीं अच्छे नहीं लगेंगे, मांगने जैसे लगेंगे, इस वजह से। और जब यहाँ वहीं पर हम कह रहे थे ये छोटा पड़े, पड़ेगा शर्ट, ये नहीं होगा, लेकिन इन्होंने कहा नहीं ठीक है। जब उन्होंने कहा दुकानदार ने कि नहीं सही है, वो बहुत बड़ा है, अब ठीक नहीं है, फिर हमने कहा भाई ले लो। लेकिन यहाँ पर भी वो छोटा ही है, मतलब फिटिंग का है, अभी छोटा ही पड़ जाएगा। मेरे साथ तो ऐसा ही होता है। आप लोगों के पति ऐसा करता है कि नहीं करते हैं? उन इन मतलब इन लोगों की ये आदत होती है कि जो जिस दुकान पर खड़े हो ना वहीं पर सारा सामान ले लो, वही दूसरी दुकान पर ना जाना पड़े। और अगर कहीं कह दिया कि नहीं यहाँ नहीं ठीक है, चलो दूसरी दुकान पर देख लेते हैं, तो नहीं जल्दी है, फिर देर हो रही है, चलो जल्दी ले लो, ठीक तो है।
ना तो कलर ढंग का देखेंगे ना तो कपड़ा, बस हाँ देखो, उठाओ, पैसे दो, चलते बनो। ये है हमारा। जब अकेले हम लेते हैं, अकेले तो यहाँ से तो कहीं जाना ही नहीं हो पाता है, जैसे कि मम्मी के यहाँ से आए तो फिर देख सुन के यहाँ दो दुकानें छोड़ी, तीन दुकानें छोड़ी, क्योंकि कपड़े हम रोज़ रोज़ तो लेते नहीं हैं। देख सुन के ले लो, थोड़ा बड़े ले लो तो एक साल दो साल रखे रहें, लेकिन इनके साथ नहीं होता है। अब की इसको क्या दिवाली में कपड़े आए थे, कुर्ता तो ठीक था, जीन्स ये भी साथ में था ना, तो जीन्स थोड़ी सी ऊंची ही है, और अब की वाला शर्ट भी छोटा ही है, मतलब कि रखने वाले कपड़े नहीं हैं इसके। और डेली कहाँ पहना दोगे, सारा दिन तो बच्चे स्कूल में रहते हैं, शाम सुबह लोअर टी शर्ट में रहते हैं, तो जीन्स वगैरह कहाँ पहनेंगे। लेकिन हमारी सुनेगा कहाँ को कोई है, बस ठीक है ले लो ले लो, तो वो रखे ही रहेंगे।
और
ईसु से छोटा कोई है भी नहीं कि चलो हाँ वो पहन डालेगा। पहले क्या थे कि रौनक के जैसे छोटे पड़ जाते थे, फिर कनक पहन लेती थी, लेकिन अब दोनों बराबर की हो गई हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जुड़वा है, जुड़वा नहीं है, रौनक दो साल बड़ी है कनक से, सवा दो साल बड़ी है, मतलब दो साल दो महीना बड़ी है। तो लेकिन अब बराबर की दोनों हो गई हैं, बराबर की नहीं, कनक थोड़ा लंबी ही हो गई है। तो बेटियां तो वैसे भी जल्दी बड़ी हो जाती हैं, बेटों को थोड़ा टाइम लगता है तैयार होने में। तो यहाँ पर ही देखिए ढेर सारे बर्तन हैं, तो इनको धुलेंगे और जो धुले हुए रखे हैं बास्केट में ये भी धुलेंगे, क्योंकि जो इस्तेमाल कुछ दिन नहीं करते हैं ना तो फिर वो भी ख़राब से होने लगते हैं, धूल मिट्टी होने लगती है, तो उनको धुलेंगे। और कुछ कपड़े हम मशीन में डालते जा रहे थे, लेकिन ये लड़का है कि रात में सोया नहीं है, दवा दी गई इसको आराम है, लेकिन ये लगा है साथ में, एक हाथ से मशीन में कपड़े डाल रहा था फिर निकालता जा रहा था। ये साड़ी हमने कहा हम हाथ से धुलेंगे तो वो निकाल दिया है, मान नहीं रहा था, इसको बार बार मना कर रहे थे कि सर्दी लग जाएगी लग जाएगी, लेकिन ये लड़का मानता नहीं है। इसका ये है कि जल्दी काम ख़त्म हो जाए, मम्मी का सारा काम जल्दी से ख़त्म हो जाए, और हम डर रहे थे कहीं इसको सर्दी ना लग जाए, सर्दी ना लग जाए, लेकिन ये मानता नहीं है।
और आप
लोग पूछते हैं कि हुआ क्या है, तो हुआ ये था, बर्थडे के दूसरे दिन बच्चे स्कूल गए थे और स्कूल टिफ़िन करके खिला पिला के भेज दिया। फिर हम काम में लग गए, इनके पापा कहीं टहलने चले गए। फिर फ़ोन ईसू ने किया रिक्शे वाले दादा के फ़ोन से कि मम्मी पापा को भेज दो कि हमें लिवा ले जाएं, और रिक्शा पलट गया है, पूरा बैग सब भर गया है, भीग गया है। अब यहाँ रौनक के पापा की एक गलती बहुत मुझे बुरी लगती है, मतलब मुझे बहुत ज़्यादा ही ख़राब लगती है कि ये कहीं अगर बैठ गए फिर इनको होश नहीं रहता है कितना टाइम हो गया है। काम होगा तब तो वो करेंगे, सोचेंगे कि आज फ्री हैं, फिर चार घंटे हो जाए, पाँच घंटे हो जाए, चार घंटे पूरे हो गए थे। अब सोचिए हमारे पर क्या बीत रही होगी।
वैसे तो
हमने यीशु से पूछा कि भैया चोट तो नहीं लगी, तो कह रहा था नहीं एक लड़के को चोट लगी है, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों मेरा मन नहीं मान रहा था। फिर दौड़ कर गई तनु के यहाँ, तनु के यहाँ, तो वो नीतीश जो है वो, वो कहने लगे चाची मैं जा रहा हूँ। वो गया, वो पता लगाया, फिर वहाँ भी नहीं कुछ पता चला, क्योंकि स्कूल वालों ने क्या किया था, रिक्शे वाले को फ़ोन करके वहीं स्कूल में ही मंगा लिया था सारे बच्चों को। और ईसु की वहाँ हालत ख़राब थी, वो लेटा ही रहा था, लेकिन हम लोगों के पास फ़ोन नहीं आया। ये वो मुझे भी गुस्सा लगी थी। और उसके बाद फिर, फिर स्कूल जब ये चार घंटे के बाद आए और रिक्शे वाले भैया का फ़ोन स्विच ऑफ हो गया, कहीं से कोई खबर नहीं मिल रही थी। फिर ये जब आए तब ये उन्होंने स्कूल में फ़ोन नंबर मिलाया, बात की, तब पता चला नहीं ठीक है बच्चे ठीक हैं सब। लेकिन शाम को जब बच्चे वापस आए ना, तब ईसु को चोट लग गई थी। कनक का भी बदन में दो दिन बहुत दर्द हुआ था, लेकिन ये लड़की कहीं जाती नहीं है, कहीं दवा लेने नहीं जाएगी।
तो
कनक तो ठीक है, लेकिन ईसु के हाथ में चोट लग गई है, कलाई में, जैसे कि नहीं होता जहाँ चूड़ियाँ पहनी जाती हैं, वो कलाई में इसके पता नहीं कैसे नस हट गई है, तो वो नसी हो गई, हट गई होगी, क्योंकि ये मतलब दर्द इसको होता है। सूजन थी तो रोटी बांधी एक दो दिन तो सूजन तो कम पड़ गई, लेकिन बिल्कुल ठीक नहीं हो पा रहा है। इसी वजह से रात में काफ़ी रो रहा था, फिर दवा दी तब जाके चुप हुआ है। तो अब थोड़ा आराम है, लेकिन इसको दिखाएंगे फिर। और यहाँ पर सारे काम ख़त्म कर दिए हैं। उसके बाद अब लगे हाथ चारा भी कर देंगे, क्योंकि डेढ़ बज गया है और तीन बजे तो वैसे भी चारा होता है। जब तक नहाएंगे कपड़े धुलेंगे तब तक तो दो ढाई बज ही जाएगा।
तो
इनकी आदत से मैं खुद मतलब बहुत कभी-कभी गुस्सा आती है मुझे, इतनी गुस्सा भी आ रही थी, उधर चिंता भी हो रही हो रही थी कि पता नहीं बच्चों का क्या हाल होगा।
तो
इसको दो चोट लगी है, ठीक हो जाएगा, लेकिन अभी थोड़ा टाइम लगेगा इसको। और उसके बाद फिर अब चारा करके बाल धुले हैं। अब कल संडे था, कल धुले नहीं थे, आज धुले हैं। छुटकी ने क्या किया था, झाड़ू नाली में फेंक दी थी, तो नाली में झाड़ू उठाई, धुली, उसके बाद आ गए हैं बाल धुलने के बाद। और अभी हमने कुछ भी खाया पिया कुछ नहीं है, पानी भी नहीं पिया है, तो भगवान को प्रणाम ऐसे ही कर लिया है, क्योंकि पूजा का कोई टाइम नहीं था। पूजा रौनक के पापा करके चले गए थे, तो ऐसे ही प्रणाम करके आ गए हैं। और उसके बाद फिर रौनक भी आ गई थी, हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ था, रौनक आ गई थी स्कूल से।
दोस्तों दोपहर के बज रहे हैं डेढ़ और तब हमारी चाय होने जा रही है। चाय रखी थी, वैसे रखी चाय पीनी नहीं चाहिए, लेकिन आज रखी थी, ईसू ने भी नहीं पिया था। भैया इतना सब खाए, खाना तो खाए खाए
दीदी बहनों है
खाना तो खाए खाए ना।
हम तो यही वाले हैं।
और भूख तो लगी थी लेकिन चाय रखी थी, चाय सब बच्चों के लिए बनाई थी, किसी ने पी नहीं थी। चाय सुबह बहुत कम पी के जाते हैं, खाना ही खा के जाते हैं, रौनक और कनक दोनों। और रौनक के पापा चले गए हैं। मुझे सबसे बड़ी दिक्कत क्या हो रही है कि वीडियो हमारा आज नहीं जा पाएगा, क्योंकि वहाँ मुझे कोई ले जाने वाला नहीं है, यहाँ अपलोड नहीं हो पाया हो पाएगा। तो खाते जा रहे थे और मुझे चिंता थी कि क्या आज वीडियो नहीं जा पाएगा। और यहाँ आंगन में थोड़ी सी धूप बची है, इसी कोने में ही बची है, बाकी धूप चली गई है पूरे आंगन से। सुबह से लगा के एक बजे तक धूप रहती है, फिर चली जाती है।
दोस्तों आप खाने जा रहे हैं खाना, आज पौने दो बज गया है। लो ये है खाना, प्लेट में लाई हो, ये रोज नहीं चलाते, अभी सब धुल के रखा, रौनक इसी में परोस कर ले आई है। हमें तो थाली में ही खाते हुए अच्छा लगता है। तो सब्जी है ये कल की कुंदरू है, ये देखिए पराठे हैं। आ जाइए आप लोग भी, गर्मा गर्म तो नहीं है, ठंडा ठंडा खाना है, खा लेते हैं फिर देखते हैं दूसरा काम, थोड़ा धूप भी लग जाएगी।
और हमारे खाने का कोई टाइम नहीं होता है कि साथ में ही सबके खा पाएँ। हमारा टाइम सबसे लास्ट में ही आता है, ये काम कर ले वो काम कर ले तब खाएं। तो साथ में ज़रूरी नहीं कि हम सबके साथ में ही बैठकर खा लें। कभी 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 ही चांस मिलता है कि चलो साथ में खाना खा ले, नहीं तो चलो चलो अच्छा सब लोग खा लो और ये काम करना वो काम करना है, तो ये होता है। और फिर सारे कपड़े थोड़े बहुत तो डाल दिए थे, यहाँ नीचे सारे कपड़े ही कपड़े दिख रहे थे, क्योंकि ऊनी जितने निकाले थे वो धुले, और फिर घर में जो डेली पहनने वाले हैं वो धुले, काफ़ी सारे कपड़े धुले थे, साड़ियाँ वगैरह भी धुली थी। तो कुछ यहाँ नीचे डाल देंगे, कुछ छत पर डालेंगे, कुछ छत पर भी एक ही तार बंधा हुआ है तो वहाँ पर भी कपड़े ज़्यादा नहीं आते हैं, तो साड़ी वगैरह अपनी यहाँ पर डाल देंगे, बाकी ऊपर डालेंगे। तो आप लोग पूछ रहे थे इसको हुआ क्या है, इसीलिए बताया है। मतलब जब ईसु आ गया और सब लोग आ गए तो उन्होंने के पापा से मेरा काफ़ी कहा सुनी भी हो गई। मुझे बहुत गुस्सा आ रही थी बाद में कि मान लीजिए कोई दिक्कत हो गई, फ़ोन भी नहीं लेके जाते हैं, फ़ोन घर पर रख ही जाते हैं, भला फ़ोन कर दो तो आ जाओ। तो कभी-कभी बहुत गुस्सा लगती है इनकी आदत पर। कम से कम आधा घंटा एक घंटा तो काफ़ी है, चार चार पाँच पाँच घंटे गायब रहोगे, कोई दिक्कत हो गई, कोई परेशानी हो गई, या तो फ़ोन ले लो तो फिर फ़ोन करके बुला लो। और यहाँ पर जो सुबह कपड़े धुले थे ना, मतलब सुबह नहीं, ये मशीन में सुखा लिए गए थे, इसको नहीं सुखा दिया था तो जल्दी से सूख गए हैं। और ये कथरी अभी बनवाई है मशीन से, अब की तीन से चार कथरी बनवाई है हमने जो बिछाते हैं, तो वो धुल के, क्योंकि काफ़ी सारे डेली बिछाने के लिए हैं ये, जैसे कि ज़्यादा मेहमान आ गए उसके लिए तो धुल के रखते जाएंगे, जो नई आती जा रही थी सिल के। और ये शॉल वगैरह सारे धुले थे, क्योंकि डेली में यही ओढ़ते हैं शॉल, वो काली वाली हम अभी की बीच में ओढ़ रहे थे, ये जब कहीं जाते हैं तभी ओढ़ते हैं। फिर ये सो गया था, इसको भी नहला दिया था हमने।
तो ये कह रहा था नींद आ रही थी, इसको कंबल उड़ा देंगे सो जाएगा, क्योंकि रात में ठीक से सो नहीं पाया। अब इसको आराम मिली है तो फिर कह रहा था मम्मी नींद आ रही है, तो कमरे में अच्छे से सो लेगा फिर।
दोस्तों सारे काम निपटा दिए हैं और छुटकी को भी ले आए हैं। और सबसे बड़ा काम आज मुश्किल लग रहा है वीडियो अपलोड करना। तो खेत में चलते हैं क्योंकि वहाँ नेटवर्क कुछ पकड़ते हैं, तो देखते हैं अगर वहाँ अपलोड हो जाएगा तब तो आज वीडियो जा पाएगा, नहीं तो नहीं जा पाएगा। तो चलिए कोशिश करके देखते हैं, क्योंकि हमें ले जाने वाला कोई नहीं है। रौनक के पापा का कुछ टाइम नहीं, रात में आएंगे कि शाम को आएंगे। तीन तो बजने ही वाला है। चल रहे हैं खेत, आ गए हैं खेत में। यहाँ देखते हैं अपलोड होगा तो ठीक है, नहीं होगा तो फिर कर भी क्या सकते हैं, वीडियो फिर जा ही नहीं पाएगा।
क्वालिटी कुछ हमने ड-, अ, कम कर दी थी वीडियो की, तो जैसे तैसे अपलोड हो पाया था, जैसे तैसे ही अपलोड हो पाया था। जहाँ पर ट्यूबवेल है वहाँ पर हम बैठे रहे थे, फिर जाके अपलोड हुआ था तो भेज दिया था, क्योंकि रौनक के पापा का कुछ टाइम नहीं है कब वो आएंगे। और यहाँ पर फिर दिया बाती का टाइम हो गया था, वीडियो भेजा, उसके बाद आए घर तो दिया बाती का टाइम हो गया था। तो यहाँ पर दिया जलाएंगे। छुटकी को लाए थे तो चारा पर बांध दिया है तो वो चारा खा रही हैं। फिर चारा जब खाओ होती हैं तो रात में जब हम लोग लेटते हैं तब फिर उनको अंदर बांधते हैं बरामदे में, क्योंकि अब काफ़ी ठंड बढ़ गई है। और उसके बाद अभी कोई खाना खाने के लिए कह नहीं रहा था, तो रौनक ने अपने नए कपड़ों में प्रेस ल-, अ, किया, तो हमने कहा चलो हम भी कर देते हैं, ये शॉल रख देंगे क्योंकि ये डेली हम नहीं ओढ़ते हैं, कहीं आते जाते थे तभी ओढ़ते थे, वो निकले नहीं थे इसलिए हमने फिर एक दो दिन ओढ़ लिया था इसको, और धुल के इसको प्रेस करके रख देंगे। तो जब शॉल प्रेस किया तो फिर दिमाग में आया चलो टाइम मिला है तो आज साड़ियाँ भी प्रेस कर देंगे, क-, अ, कई बार ऐसे ही धुल के पहन रहे थे, नई वाली और पुरानी वाली भी, तो आज यही काम करेंगे क्योंकि रौनक के पापा को आने में टाइम लग जाएगा। अभी कुछ पता नहीं, अभी तो डॉक्टर की आई है, जांच हुई है, उसके बाद फिर रिपोर्ट मिलेगी, फिर दवा मिलेगी, पता नहीं कितना टाइम लग जाएगा। तो जब मतलब फुर्सत में हो तब फिर बैठे चैन नहीं पड़ता है, क्या कर लें, क्या ऐसा काम कर लें जो समय का फ़ायदा उठाया जाए। तो समय का फ़ायदा हम औरतों से ज़्यादा किसको उठाना आता होगा कि इतना समय बचा है तो इतने में, इतने समय में हमें क्या करना चाहिए, कौन सा काम कर ले तो हमारा काम सेट हो जाएगा, ये पीछे पड़ जाएगा। तो थोड़े बहुत बच्चों के किए हैं प्रेस, उसके बाद फिर अपनी साड़ियाँ निकाल कर लाएंगे।
और समय आ गया है आप लोगों से विदा लेने का। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। जो दोस्त हमारे नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए। आपकी फूलों की बगिया हमेशा महकती रहे और आप लोग ऐसे ही हंसते मुस्कुराते रहें, हमें ढेर सारा प्यार देते रहें। नमस्कार दोस्तों।